BEERU ACADEMY के यूट्यूब चैनल पर आप सभी साथियों का स्वागत है। डियर डियर बात करेंगे बीएड बनाम डीएलएड में जो माननीय सुप्रीम कोर्ट में 13 मार्च को एक महत्वपूर्ण सुनवाई हुई थी एमपी स्टेट ऑफ गवर्नमेंट के द्वारा क्लैरिफिकेशंस को लेकर के, क्या बीएड पुनः प्राथमिक की ओर फ्रेश रिक्रूटमेंट में भी जो उसका रास्ता है साफ होता दिख रहा है, पूरी तरीके से बात करेंगे क्योंकि अब जो मैटर 11 अगस्त 2023 को डिसाइड हो गया था माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, पुनः आकर के वही अड़ चुका है। बीएड और डीएलएड दोनों आपस में पूरी तरीके से अंतिम पायदान पर पुनः ये केस एक बार टर्निंग पॉइंट लेता हुआ नजर आ रहा है। जितने लोग चैनल पर पहली बार जुड़ रहे हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। डियर आप जानते हैं कि मध्य प्रदेश में जो स्टेट ऑफ गवर्नमेंट के द्वारा पूरे मामले को एक बार पुनः चैलेंज किया गया था क्लैरिफिकेशंस को लेकर के, वहां पर पिछली सुनवाई 13 मार्च 2024 को माननीय सुप्रीम कोर्ट में स्पेशल बेंच के माध्यम से कराई गई और 14 मार्च को कोर्ट का ऑर्डर आया। कोर्ट के ऑर्डर में दो बड़ी बातें माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा पूछी गई। पहला तो उनका जो रीजन था, पूछा गया कि कितने राज्य, हर राज्य में भारत के और यूनियन टेरिटरीज को मिलाकर के प्राथमिक स्तर के कितने पद रिक्त हैं। बात एकदम सत्य है, वो डाटा सही मांगा गया। और दूसरा भी डाटा एक महत्वपूर्ण ये मांग लिया गया कि 11 अगस्त 2023 जब माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने Devesh Sharma versus Union of India पर दिए गए डिसीजन के आलोक में बीएड को प्राथमिक लेवल की शिक्षक भर्ती से इनवैलिडेट कर दिया, एनसीटी के गजट को क्वैश कर दिया गया 28 जून 2018 के, तो 11 अगस्त 2023 तक जो बीएड के कैंडिडेट चयनित हैं, क्या उनके लिए कोई ऐसा रास्ता हो सकता है कि जिनको ब्रिज कोर्स करा करके बी डीएलएड स्टूडेंटों के समकक्ष किया जाए? ऐसी बात, दो बड़ी बात केंद्र सरकार से पूछी गई, यूनियन ऑफ इंडिया से पूछा गया है। अब यहां पर कहीं ना कहीं एक नई डेट भी तालीम की गई है इसकी सुनवाई की, 1 अप्रैल 2024। अब 1 अप्रैल को पूरी तरीके से इस मामले को निस्तारित किया जाएगा। देखिए अगर अभी मामला चयनितों को लेकर के है, क्योंकि आप जानते हैं बिहार में लगभग 22,000 कैंडिडेट चयनित हैं जिनको सिस्टम से बाहर करने का आदेश पटना हाईकोर्ट के द्वारा भी किया गया है। मध्य प्रदेश में 11 से 12,000 बीएड के कैंडिडेट यहां पर भी सिलेक्ट हैं और ये भर्ती प्रक्रियाएं आउटकम रखी गई थी। तो ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट के दिए गए 11 अगस्त 2023 के जजमेंट के आलोक में यहां से बीएड के कैंडिडेट बाहर हो जाना चाहिए क्योंकि भर्ती आउटकम थी। अब यहां पर चूंकि फिर से पुनः सुप्रीम कोर्ट ने एक नया जो मामला है वो उजागर कर दिया कि क्या ब्रिज कोर्स के साथ इनको अगर रखा जाए तो क्या ये डीएलएड के समकक्ष आ सकती हैं, ये प्रश्न केंद्र सरकार से किया गया है। और आप बखूबी जानते हैं कि केंद्र सरकार बीएड के साथ पूरी तरीके से खड़ी है। अगर बीएड के साथ केंद्र सरकार ना खड़ी होती तो एनसीटी के गजट को इस तरीके से ना लाती और बीएड को 6 माह के ब्रिज कोर्स के साथ अलाउ ना करती। यहाँ पर हालांकि अभी तक ब्रिज कोर्स को लेकर के कोई इंस्टीट्यूशंस का गठन नहीं कर पाई है एनसीटी, अप्रूवल नहीं दे पाई है किसी भी संस्थान को जो ब्रिज कोर्स करा सके। लेकिन ये इतना बड़ा इशू नहीं है। लेकिन जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने ये टर्निंग पॉइंट पूछा कि क्या ब्रिज कोर्स के साथ हम डीएलएड स्टूडेंटों के बराबर कर सकती हैं, ये बड़ा सवाल है। अभी ये चयनितों को लेकर के है, भविष्य में हो सकता है कि बैकडोर से रास्ता बीएड के लिए प्राथमिक में पुनः खुल जाए। किस तरीके से? क्योंकि आप जानते हैं कि हो सकता है ये कहा जाए कि बीएड कैंडिडेट जब बीएड कर लेते हैं तो नियुक्ति के पहले ही उनको छह माह का ब्रिज कोर्स करवा दिया जाए और जब प्रशिक्षण के लिए संस्था का गठन कर दिया जाएगा एनसीटी से, तो बीएड करने के बाद छह माह का ब्रिज कोर्स कर लेंगे और उसके बाद जब भर्ती आएगी तो वो पूरी तरीके से पात्र हो जाएंगे। तो ये मामला पूरी तरीके से घूमता नजर आ रहा है। हालांकि डीएलएड की तरफ से भी जो अपनी पैरवी है लगातार की जा रही है। एक अप्रैल का जो दिन होगा महत्वपूर्ण होगा, वहां पर आरटीई एक्ट 2009 का जो है लगातार जिक्र किया जाएगा। 21 ए आर्टिकल का जिसका वायलेशन है, क्योंकि 21 ए आर्टिकल में यह कहा गया है कि 6 से 14 वर्ष के बच्चों को पढ़ाने के लिए जो पेडागॉजिकल एस्पेक्ट है वो केवल डीएलएड कैंडिडेटों के पास है और बीएड के पास नहीं है। हालांकि केंद्र सरकार, आप जानते हैं कि सरकार अगर मेजोरिटी में हो, फुल पावर में हो, तो वो लगातार जो संशोधन है वो नियमों में करती जा सकती है और उसके पास विशेष पावर है। इस तरीके से बैक डोर से पुनः बीएड को एंट्री करा सकती है आरटीई एक्ट 2009 में चेंजमेंट करके। क्यों? क्योंकि 23 की उपधारा 1 और 23 की उपधारा 2 आप जानते हैं बखूबी, यहां पर कहा गया था कि जब किसी राज्य में, पर्टिकुलर किसी राज्य में जो प्रशिक्षण अभ्यर्थी हैं यानी कि डीएलएड या बीटीसी के कैंडिडेट हैं, अगर उनकी संख्या कम है तो वहां पर बीएड के कैंडिडेटों को एलिजिबल किया जा सकता है। ये बात मेंशन की गई है, लेकिन वहां पर संख्या बल नहीं बताई गई कि अगर 1 लाख से अंदर है या 2 लाख, ऐसा कोई वहां पर नंबर नहीं बताया गया कि कितने नंबर पर इनकी संख्या पर्याप्त मानी जाएगी। तो सरकार इस तरीके के महत्वपूर्ण बिंदुओं पर विचार करके बीएड को बैकडोर से एंट्री करा सकती है। जैसा कि अभी आपने देखा था इलेक्टोरल बॉन्ड पर जो पहले 7% दिया जाता था उसको अनलिमिटेड किया गया था, हालांकि बाद में माननीय सुप्रीम कोर्ट ने उसको पूरी तरीके से निरस्त कर दिया था। तो फिलहाल अगर सरकार मेजोरिटी में है तो कुछ भी संभव कर सकती है, लेकिन 1 अप्रैल 2024 का जो दिन होगा काफी महत्वपूर्ण होगा, क्योंकि डीएलएड की तरफ से भी तमाम बातें रखी जाएंगी। लेकिन आज की डेट में अगर देखा जाए तो केस पुनः उसी पायदान पर आकर के खड़ा हुआ है जहां पर यह केस पहले था। 11 अगस्त 2023 को निश्चित तौर पर जजमेंट आया था बीएड के अगेंस्ट में और डीएलएड के फेवर में, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के पास विशेष पावर है कि अपने जजमेंट को वो पुनः कहीं ना कहीं बदल सकती है। और उसी तरीके से जिस तरीके से ये नया मोड़ देखने को मिला है इस पूरे मामले में, 14 मार्च को जब कोर्ट ऑर्डर आया था तो एक नया मोड़ देखने को मिला, क्योंकि इसके पहले भी चाहे बीएड वेलफेयर एसोसिएशन की याचिका रही हो, दीपांकर गौरव की याचिका रही हो और नौ घोष की याचिकाएं रही हो, इसी तरीके की मांग उन याचिकाओं में भी की जा रही थी, लेकिन सारी याचिकाएं वो खारिज की जा रही थी। लेकिन यहाँ पर दया, रोजगार, मर्सी इत्यादि का बहाना देते हुए जिस तरीके से सुनवाई को टर्निंग पॉइंट दिया गया तुषार मेहता और अभिषेक मनु सिंघवी जी के द्वारा, निश्चित तौर पर बीएड अभ्यर्थियों के लिए जो रास्ता है उस पर उम्मीद की एक किरण खुलती नजर आ रही है। फिलहाल अगर चयनित कैंडिडेटों को यहां से बचाया जाता है छह माह के ब्रिज कोर्स के साथ, तो निश्चित तौर पर आगे आने वाले समय में प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती के लिए बैकडोर से बीएड पुनः प्राथमिक स्तर पर पात्र होने के लिए एलिजिबल हो सकता है। फिलहाल डीएलएड कैंडिडेटों की पूरी तरीके से तैयारी यही होगी कि मीनाक्षी अरोड़ा मैम जो उनके एडवोकेट हैं कि बीएड चयनितों को भी किसी भी प्रकार से राहत न मिले, क्योंकि ऑलरेडी भर्ती आउटकम थी तो सरकार की नैतिक जिम्मेदारी थी जहां पर भी जिस राज्य में भर्ती हुई इनके ज्वाइनिंग लेटर नियुक्ति पत्र में ये सारी चीजें उल्लेखित करानी चाहिए थी, पूरी तरीके से ये सारी बातें रखी जाएंगी। लेकिन जो पहला रीजन पूछा गया था केंद्र सरकार से कि प्रत्येक राज्य में कितनी सीटें हैं यूनियन टेरिटरीज को मिलाकर के प्राथमिक स्तर की, तो हो सकता है कि माननीय सुप्रीम कोर्ट में एक ये नया विचार भी चल रहा हो कि चयनित बीएड को सेव करके छह माह के ब्रिज कोर्स के साथ और जो याची है डीएलएड के उनको जो सीटें रिक्त हैं उन सीटों पर उनको भी नियुक्ति पत्र दिया जाए। इस तरीके की जो ऊहापोह की स्थिति है निश्चित तौर पर इस टर्निंग पॉइंट से सुप्रीम कोर्ट में हलचल बढ़ी है। लेकिन आने वाली एक अप्रैल को पूरी तरीके से स्थिति साफ होगी कि क्या बीएड पुनः प्राथमिक स्तर पर आने के लिए अग्रसर हो रहा है या सारे दरवाजे जिस तरीके से लगातार खोलने का प्रयास सुप्रीम कोर्ट के द्वारा इस टर्निंग पॉइंट से किया गया ब्रिज कोर्स को लेकर के, उस पर डीएलएड की तरफ से जो एडवोकेट की टीम होगी वो क्या कटाक्ष करेगी। पूरे वीडियो पर आपकी क्या राय है? क्या बीएड पुनः प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती के लिए पात्र हो सकता है? क्या ब्रिज कोर्स के द्वारा बीएड चयनितों को बचाने का जो भरसक प्रयास है केंद्र सरकार के द्वारा, क्या वो सफल हो पाएगा? या 11 अगस्त 2023 का जो जजमेंट आया है उसी के आलोक में सारी जो याचिकाएं हैं इनको 1 अप्रैल 2024 को पुनः सिरे से खारिज कर दिया जाएगा। आपकी क्या राय है पूरे वीडियो पर जरूर कमेंट कीजिएगा। इसी तरह की सटीक ऑथेंटिक एनालिसिस के लिए चैनल के साथ जुड़े रहिएगा। ये चैनल आपकी आवाज को उठाने के लिए बनाया गया है डियर। फिर मिलेंगे एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।